नवादर जलांतरगत कोविनपूर प्रखंड के वक्सोती पंचहित के बाड़नमबर 10 पुरानी धखनी गाउं के महादलित टोला में 7 निश्चित यूजना की तहट लगाए गए नल जल की टंग की शोभा की वस्तू बन कर रहे गई है महादलित टोला के सैक्रो घर के लोगों को पीने के पानी के लिए भटकना पड़ रहा है पीने के पानी के लिए पुरानी धखनी गाउं के महादलित टोला के लोगों को एक क्लू मीटर दू पानी लाने ले जाने पड़ता है यहां फिर खेत पटवन के लिए मोटर चलने का अंतजार करना होता है तब जाकर लोगों को पीने के पानी मिल पाता है गाउं में एक भी चापकल नहीं पेजल के नाम पर एक मात नक्चल यूचना का टंकी है वह भी शोभाब की बस्तू बन कर रह गई है गाउं के बाहर एक हुआ है वह भी सूखा पड़ा है कोई पर लोगों को पानी भड़ने के लिए घंटो लाइन में लगना पड़ता है पुरानी ढखनी गाउं की दर्चनों महिलाओं ने बताया है की महिनों से नल जल बंद है कई बार हम लोग वार्ट सदस्य जितिंद्रियादव को नल जल चालू करवाने के लिए कह चुके हैं लेकिन उन्होंने साफ इंकार कर दिया और कहा हमारा काम था सिर्फ टंकी लगा देना और चालू रहे अपन उससे हमें कोई मतलब नहीं है जबकि पानी की चंद्गी पूरी दराव शतीगस्त है लोग तो कितना दिन से पानी नहीं मिला थे नहीं है अच्छा तो यह आपके हां जो नल जल बना हुआ है तो क्या इसको लेकर के बार्ट सदस को बोले हैं चलू करने के लिए पानी नहीं पानी नहीं चलता है कितना दिन से खराव हैं तो आप लोग कहां से पानी ला रहे हैं मोटर पर से कहां से बाद से लाते हैं कितना दूरी लगबग जाते होंगे बुम्यार के मोटर पर जाते हैं बुम्यार लोग पानी ने दताचा भी लेके चल जाता है घूर के चल आते हैं हैं आप लोग कहां से पानी पीते हैं बुम्यार को मोटर चलता है मोरी उरी पटता दे लाते हैं वहांसे रहते हैं खरता है हमसी वरोफिध को सीमिइए था आते लाते है कितने कम चलते हैंब दो कि बनाए चल रहा है, तो टांकी पुडिया उल्पा बेवास्ते नहीं है